नमस्ते प्यारे बच्चों, आज हम जानेंगे horizontal line और vertical line. अब ये जो शब्द आजकल काफी ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है horizontal line और vertical line, और हम कंफ्यूजन में रहते हैं कि horizontal कौन सा होता है और vertical कौन सा होता है। मोबाइल में भी बहुत बार ऐसा बोल दिया जाता है, भाई आप इसको horizontal रखना चाहते हो कि vertical रखना चाहते हो, और हमें पता नहीं चलता है कि horizontal कौन सा होता है और vertical कौन सा होता है। तो आज हम आपका ये horizontal और vertical है ना, वो इसमें क्लियर कर देंगे कि horizontal line कौन सी होती है। तो horizontal line होती है ये जो अक्ष अक्ष यानी अक्ष एक्सिस जो आपको दिखाई दे रहा है ये वाला, इसे हम यहाँ पर क्या कहते हैं, अक्ष अक्ष कहते हैं, या इसको आप कह सकते हो अक्ष एक्सिस, अक्ष एक्सिस, और ये वाला कहलाएगा आपका वाई एक्सिस। तो अक्ष अक्ष के समांतर कोई रेखा हो या अक्ष अक्ष जैसी ही कोई रेखा हो, उसे हम कहते हैं horizontal line. जैसे एक लाइन में यूं खींचूं यहाँ पर ये वाली, तो ये जो लाइन है ना वो यहाँ पर कौन सी लाइन कहलाएगी, horizontal line कहलाएगी। और horizontal line को हम देखो कितने नामों से और जानते हैं। एक इसका नाम यहाँ पर बनता है क्षैतिज रेखा, एक आप इसको कौन से नाम से जानते हो, क्षैतिज रेखा से भी कह सकते हो। एक आप इसको अक्ष अक्ष या एक्स एक्सिस के नाम से भी जान सकते हो। दूसरी होती है आपकी vertical line. Vertical line कौन सी होती है, जो वाई एक्स जैसी हो या वाई एक्स के समानांतर हो या ऐसे कोई सीधी खड़ी लाइन हो। तो जो सीधी खड़ी लाइन होती है ना, इस तरह की ये वाली लाइन, ये कौन सी लाइन होती है, vertical, और ये वाली कौन सी लाइन होती है, horizontal line, यानी क्षैतिज रेखा कहलाती है, वाली अक्ष अक्ष कहलाता है या अक्ष अक्ष के समांतर जो रेखा होती है उसको हम कहते हैं। और जो खड़ी लाइन है इसके अंदर, इसको हम कहेंगे vertical line, ऊर्ध्वाधर रेखा। तो इसको आप क्या कहेंगे पाएंगे यहाँ पर, ऊर्ध्वाधर रेखा कह देंगे। दूसरा इसका जो नाम है ना वो यहाँ पर पड़ जाएगा कौन सा, वाई अक्ष। अब जहां पर अक्ष अक्ष और वाई अक्ष दोनों एक दूसरे को जिस पॉइंट पे प्रतिच्छेद करते हैं ना, उसको अपन ओ से लिखते हैं, ओरिजिन पॉइंट होता है ये, ओरिजिन पॉइंट, यानी कि ओरिजिन पॉइंट, या इसको हम कहते हैं मूल बिंदु। कौन सा बिंदु कहते हैं, मूल बिंदु, ओरिजिन पॉइंट, जिसके कोऑर्डिनेट यानी कि निर्देशांक है ना वो क्या होते हैं, जीरो जीरो ही यहाँ पर होते हैं। तो इस प्रकार से हमने यहाँ पर जो लाइनें आपको बताई है, एक तो horizontal line और एक vertical line. Horizontal line का दूसरा नाम है क्षैतिज रेखा, अक्ष अक्ष जो ऐसे एकदम सीधी लाइन होती है, और एक जो लाइन खड़ी लाइन होती है ना उसको हम कहते हैं vertical line, ऊर्ध्वाधर रेखा, वाई अक्ष या वाई एक्सिस। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेट कर लेना।